सो welcome friends, स्वागत है आप सभी का डेली न्यूज़ अपडेट्स की सीरीज में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आप Telegram से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या कहती है। दोस्तों, हम सभी को ज्ञात है कि icc cricket world cup 2023 का फाइनल मुकाबला भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में 19 नवंबर यानी कि आज होने वाला है। और इस बार का ये वर्ल्ड कप का मुकाबला काफी ज्यादा खास होने वाला है, जिसको लेकर आज हमने ये वीडियो बनाया है। देखिए, इस मैच के दौरान फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि PM Modi और साथ साथ ऑस्ट्रेलिया के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जिनका नाम है रिचर्ड मार्लेस, इन दोनों की उपस्थिति इस मैच में होने वाली है, जिसके चलते मैच काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ ही रिपोर्ट के मुताबिक इस मैच से ठीक पहले भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमान अहमदाबाद के आसमान में करतब दिखाएंगे और यह शो भारतीय वायुसेना की सूर्य किरण एरोबेटिक टीम के द्वारा किया जाएगा। इसके अलावा यह एयर शो world cup 2023 के फाइनल मुकाबले को यादगार बनाने के लिए किया जा रहा है। अब स्टेडियम में मौजूद दर्शक तो इस एयर शो के साक्षी बनेंगे ही, साथ ही अहमदाबाद के कई हिस्सों से भी एयरफोर्स के इन विमानों को देखा जा सकेगा। वहीं वर्ल्ड कप के दौरान वायुसेना की जिस सूर्य किरण टीम के द्वारा इस एयर शो को अंजाम दिया जाएगा वो भारतीय वायुसेना की वह टीम है जो कि एयरबेटिक्स शो के लिए ही बनाई गई है। और अगर इस सूर्य किरण टीम के बारे में अगर हम डिटेल से बात करें तो इस टीम को आधिकारिक ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नामित किया गया है। साथ ही ये इंडियन एयरफोर्स के बावनवें स्क्वाड्रन का हिस्सा है, जिसकी स्थापना 1996 में की गई थी। और इस बार इस खास एयर शो की वजह से मैच का जो रोमांच है वो दोगुना होने जा रहा है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि सूर्य किरण टीम राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों ही स्तरों पर अपने एयर शो और प्रदर्शनों के लिए जानी जाती है। साथ ही एरोबेटिक युद्धाभ्यास की जटिलताओं में महारत हासिल करने के लिए इस टीम के सदस्यों को काफ़ी डिफिकल्ट प्रशिक्षण से गुजरना पड़ता है और ये टीम आमतौर पर हर साल 30 से भी अधिक एयर शो करती है। इसके अलावा सूर्य किरण टीम अपने 9 विमानों के साथ देश भर के कई एयर शो का हिस्सा रह चुकी है। एक अनुमान के मुताबिक यह टीम अब तक देश के 72 शहरों में 500 से भी अधिक प्रदर्शन कर चुकी है। और जानकारी यह है कि इस world cup 2023 के फाइनल के दौरान इस टीम के 4 जेट इसमें हिस्सा लेंगे। दोस्तों, यहाँ पर आपके लिए ये जानना भी काफी जरूरी है कि वर्ष 2011 तक इस सूर्य किरण टीम के पास H A L H Z T sixteen Kiran M K two विमान होता था, लेकिन अब इसकी जगह हाउक एम के वन थर्टी टू विमान का इस्तेमाल किया जाता है। बाकी world cup 2023 के अगर मुकाबले की हम बात करें तो इस मुकाबले में भारत के सामने ऑस्ट्रेलिया की चुनौती है और इस मुकाबले को देखने के लिए करीबन सवा लाख से भी अधिक दर्शक इस स्टेडियम में मौजूद रहेंगे, जिसमें PM Modi के साथ साथ कई उद्योगपति, सेलिब्रिटीज और वीवीआईपी भी इसमें मौजूद होंगे। इसके अलावा अगर भारतीय क्रिकेट टीम की हम बात करें तो हमारी टीम इंडिया ने लगातार ही कई सारे मैचेस जीते हैं, फिर चाहे वह अफगानिस्तान हो, न्यूजीलैंड हो या फिर साउथ अफ्रीका हो या फिर इंग्लैंड ही इसमें क्यों ना हो। भारतीय क्रिकेट टीम ने अपने पहले ही मैच में ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से हराया था। साथ साथ पाकिस्तान की टीम को भी टीम इंडिया के द्वारा सात विकेट से हराया गया था। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप का फाइनल इससे पहले वर्ष 2003 में हुआ था। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप का फाइनल इससे पहले वर्ष 2003 में हुआ था, यानी कि आज से करीबन 20 साल पहले। और ये आपकी एग्जाम के लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, नोट करिएगा इसको। हालांकि उस दौरान टीम इंडिया वो मैच हार गई थी। ऐसे में दोनों टीम 20 साल बाद एक बार फिर वर्ल्ड कप ट्रॉफी के लिए आमने सामने है। और अब देखना यह है कि इस वर्ल्ड कप को कौन सी टीम जीतती है। अब इसके बारे में आपके क्या विचार है आप comment बॉक्स में बताइए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Wish all the very best, thank you so much.